स्वादत के लिए आप सब को दिन से बहुत बहुत धन्यवाद पिछले साल हमने कञ्या कुमारी से दश्मीर तक भारत जोडो यात्रा चली थी 4000 किलोमेटर चली तो हमें लगा कि 39 से लेकर महाराष्टरा एक और यात्रा करनी जाए और इसलिए हम बारत जोडो निया यात्रा पे निखे है इसको नीचे गरो ना और इसका यात्रा का लक्ष हिंदुस्तान को जोडने का है धर्मों को आशाओं को जातों को दो सब को एक करने का है जैसे आप जानते हो कि anime की मिचारदारा किंदुस्तान के लोडों को पाचती है एक एक धर्म को दूसरे धर्ण से लड़ाती है, एक जाट को दूसरी जाट से लड़ाती है, एक भाशा को दूसरी भाशा से लड़ाती है, इसके खिलाब हम नहीं यह यात्रा निकाली, आप ये भी जानते हो, आप ये भी जानते हो कि हिंदुस्तान में, हर स्केट में, कोने-कोन में गरीव लोगों के साथ गमजोर लोगों के साथ अन्याए हो दा झाल, थीम उव्योख्पतियों, को XD देश का पूरा-पूरा धन पकडा है है हर स्टेट में दो तीन बरे उडियोगती है वो चीफ मिनिस्टर के मित्र होते हैं उनके पास उनका रिष्टा होता है और स्टेट का पूरा का पूरा फाइदा उनको पूरता है तो इस यात्रा का दूसरा लक्ष अन्याय के खिलाफ वो यात्रा निकली है अन्याय के खिलाफ खड़ा होना और जो कमजोर लोग हैं उनकी मदद करने का यात्रा का लक्ष है आप सब आए इसके लिए दिल से बहुत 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 धन्यवाद देखिए मनिपूर से हमने शुरू किया और आप जानते हो महीनों से मनिपूर में हिंसा है लोग मारे जा रहे हैं घर जलाए जा रहे हैं मगर प्रिधान मंत्री जी आज तक मनिपूर नहीं गए वैसे ही नागा लैंड में प्रिधान मंत्री ने वाइदा किया था कि नागाज के साथ वो पीस अकोड कराएंगे वो जो उनका समझाता थ उन्होंने नो साल पहले वाइदा किया ता कि वो पूरा कर देंगे आज तक प्रदान मंत्री ने उस सेटल्मेंट पे कुछ नहीं कहा वो सेटल्मेंट वही का वही पड़ा हुआ है वैसे ही आसाम में बहुत सारे मुद्धे हैं हमारे यहाँ पे स्टी एस्टी एस्टी लोग ह नियाय का हक मिलने तक झाल झाल